अगर आप भी अपनी जंदगी को आसान बनाना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ब्रिज कन्या को दोस्तों धन की आवशक्ता आज के दौर में हर किसी को है कोई माने या ना माने लेकिन पैसे के बिना आज के समय में अपनी जंदगी बिता सकना बेहर मुश्किल है या फिर शायद असंभव ही है क्योंकि हम कुछ भी करें उसके लिए हमें धन की आवशक्ता होती ही है इसलिए आज कल हर कोई जादा से जादा घं कमाई की कोशिश में लगा रहता है लेकिन पैसा कमाने के साथ साथ ये पैसा आपके पास बना रहे मेवचा खर्ज ना हो जाए और आप गल्ती से भी किसी कर्जे के नीचे ना दब जाए ये भी तो ज़रूरी है इन सभी पहलों में से सबसे परिशानी वाली सिथी तब उत पर होती है जब हम किसी के कर्ज़तार बन जाते हैं बात एक रुपे की हो या फिर एक लाख की किसी से मांगा हुआ पैसा कर्ज ही कहलाता है और उसे चुकाने में जब व्यक्ति के पसी में चूट जाते हैं तो एक एक रुपे की कीमत समझ में आती है अमोमन लोगों के साथ ऐसा ही होता है वो ज़रूरत परने पर किसी मित्र या रिष्टेदार या फिर बैंक से कर्ज ले लेते हैं लेकिन जब उसे चुकाने की बारी आती है तब हालत खराब हो जाती है आज अस वीडियो के जरीए हम आपको वास्तु शास्तर के कुछ ऐसे टिप्स बताने जा रही है हमारे घर में जब धन आता है तो हम उसे एक खास जगहा पर रखते हैं कुछ लोग अपनी अलमारी के किसी गुप्त लोकर में उसे रखना पसंद करते हैं तो कुछ खास तोर पर घर में एक तिजोरी बनवाते हैं यदि आपने भी ऐसी ही एक तिजोरी बनवाई है तो उसे रखने का स्थान ध्यान से चुनें. संभव हो तो इस तिजोरी को हमेशा दक्षिन या फिर दक्षिन पश्चिन दिशा के दिवार के पास ही रखें, पाकि जब भी तिजोरी खुले तो उसका मुख उत्तर दिशा की और ही हो. क्योंकि शास्त्रों के अनुसार उत्तर दिशा में भगवान कुबेर का वास है जो कि धन के देवता माने जाती हैं. लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये तिजोरी आपके लिए धन का खजाना बन जाए तो आप इसके रखे हुए स्थान के ठीक सामने एक शीशा ल आगर साबित होता है. लेकिन जब कभी लगे कि आपके जीवन में धन से सम्मंदित बाधाएं आने शुरू हो गई है तो अपने घर या ओफिस की उत्तर दिशा को परकलें. क्या आप जानते हैं कि धन पाने में प्रकरती भी आपकी काफी मदद करती है? जी हां, हम पेड़ का चायन भी नहीं कर सकता. लेकिन अगर आपके पास बड़ा घर है, अधिक जगा है तो आप बड़े पेड़ पोधे लगाएं. इन्हें घर की दक्षिन पश्चिम दिशा में ही लगाएं. लेकिन भूल कर भी बड़े पेड़ पोधों को घर या ओफिस की उत्तर पुर्व दिशा में ना लगवाएं. ऐसा करने से आर्थिक तंगी आती है और बाहर की और धन का प्रवा होने लगता है. धन पाने के लिए आपके वल दक्षिन पश्चिम दिशा का ही प्रयोग करें, लेकिन घर की मध्य दिशा को हमेशा खाली रखे. अगर आप चाहते हैं कि घर मे आया धन घर में ही रहे, तो आपको बहुत सारे काम करने की आवशक्ता है. सबसे पहले घर में कोई कचरा एकत्रित ना होने दे. खास तोर से घर की खेड़कियां दरवाजे बिल्कुल साफ रखे. इसके अलावा घर में रखी वो चीज़े जो अब काम की नहीं है उन्हें बाहर निकाल दे. लेकिन अगर आप उन चीज़ों को काम मिलाना चाहते हैं, तो उनका प्योग करें, उन्हें ठीक करवाकर दोबारा इस्तमाल करें, लेकिन अगर आप उप्योग नहीं करना चाहते हैं, तो इन्हें जल्द से जल्द बाहर कर दे. ऐसी चीज़े घर की सुक शांती को भंग करती है आखिर में एक और जरूरी बात अगर किनी कारणों से आपने कर्ज ले भी लिया है तो कर्ज की पहली किष्ट हमेशा मंगलवार को चुगाएं वास्तु मान्यताओं के अनुसार ऐसा करने से आपका कर्ज जल्द से जल्द उतर जाता है तो दोस्तों आपको एक वीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए अलविदा